Hello everyone, welcome back to the video. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप Play store se koi bhi app को डाउनलोड करते हैं तो यहाँ पे जो है ऐप डाउनलोड नहीं हो पाता है, पेंडिंग दिखाई दे रहा है कुछ इस तरह से। तो मैं यहाँ पे अपने फ़ोन में Play store को ओपन कर लेता हूँ। ऐप को ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे एक ऐप को यहाँ पे डाउनलोड कर रहा हूँ, यहाँ पे गूगल पे को। तो यहाँ पे जो है इंस्टॉल पे क्लिक करके हम इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो यहाँ पे जो ऐप है ये इंस्टॉल नहीं हो पाता है, यहाँ पे जो है पेंडिंग दिखाई दे रहा है। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करते हैं तो आइए जानते हैं इसके बारे में। तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे Play store से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे Play store के ऑप्शन पे यहाँ पे दो से तीन सेकेंड इस तरह से टैप करके रखना है और आपको यहाँ पे ऐप इन्फो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ऐप इन्फो के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा स्टोरेज एंड कैच का। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन दिख जाएगा क्लियर स्टोरेज का। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लियर स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लियर स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे Play store को ओपन कर लेना है। Play store को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे राइट साइड में यहाँ पे प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। प्रोफाइल के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में एक सेटिंग्स का ऑप्शन शो होगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है सेटिंग्स के ऑप्शन पे। सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन शो होगा नेटवर्क प्रीफरेंसेस का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन शो होगा ऐप डाउनलोड प्रीफरेंस का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे ओवर एनी नेटवर्क के ऑप्शन पे यहाँ पे सेलेक्ट करना है और आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे कोई भी ऐप डाउनलोड करना है, तो मैं यहाँ पे करता हूँ जैसे कि Twitter को डाउनलोड, और यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऐप जो है यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इस ट्रिक को फॉलो करके बिल्कुल आसानी से आप अगर Play store से किसी भी ऐप को डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो, इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हो, तो इस ट्रिक को फॉलो करके बिल्कुल आसानी से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, ठीक कर सकते हो। तो आई होप वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और घंटी के आइकन जरूर दबाना ताकि हर नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.